सब को जय मसिखी, और आज की वीडियो में मैं आपको परमिश्र के साथ नामों के बानों बताऊंगा और उनके साथ आपको बाइबल वचन भी बताऊंगा और आपने बाइबल वचनों को पढ़ सकते हैं, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जब हम वत्पती 22 सद्धै का वचन 13 को पढ़ते हैं तो उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ है तब अबराहम ने आखे उठाई और क्या देखा कि उसकी पीछे एक मेडा अपने सिंगों से एक जाड़ी में फसा हुआ है अंत अबराहम ने जाके उस मेडे को लिया और अपने पुत्र के स्थान पर उसे होमवली करके चड़ाया अब हम परमीश्वर के दूसरे नाम के बारे में पढ़ेंगे और आपको इसके बारे पार चलेगा निर्गमन की पुस्तक 15 अध्याय का वचन 26 में उसमें इस प्रकार स लिखा हुआ है जड़ी तू अपने परमीश्वर योहवा का वचन तनमंद से सुने और जो उसकी दृष्टी में ठीक है वो ही करे और उसकी आग्यां पर कान लगाए और उसकी सब विद्यों को माने तो जितने रोग मैंने मिस्रियों पर भेजे हैं उनमें से एक भी करने वाला योहवा हूं अब हम परमीश्र पिता के तीसरे नाम के बारे में पढ़ेंगे और आपको इसके बारे पर चलेगा यहेजकल की पुस्तक 48 अध्याय का वचन 35 में उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ है नगर के चारों और का घेरा अठारा हजार बांस का हो और उस परमीश्र के चोथे नाम के बारे में पढ़ेंगे और आपको इसके बारे में पार चलेगा न्यायों की पुस्तक 6 अध्याय का वचन 23 में उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ है योहवा ने उससे कहा तुझे शान्ती मिले मत डर तू ना मरेगा अब हम परमीश्र पिता के पांचवे नाम के बारे में पढ़ेंगे और आपको इसके बारे में पार चलेगा निर्गमन की पुस्तक 17 अध्याय का वचन 8 से लेकर वचन 15 तक परमेशर पिता को योहवा रा के नाम से भी बोला जाता है और आपको इसके बारे पार चलेगा बजन सायता तेश अध्याय में अब हम परमेशर पिता के साथवे नाम के बारें पढ़ेंगे और आपको इसके बन पर चलेगा यर्मिया की बुस्तक तेश अध्याय का वचन 6 में उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ है उसके दिनों में योहुदी लोग बचे रहेंगे और इसराइली लोग नेडर बसे रहेंगे और योहँवा उसका नाम योहँवा हमारी धार्मिक्ता रखेगा